फ्रेंड्स, मैं तारा अपने चैनल सीखो ज़िंदगी से। फ्रेंड्स, आज मैं आपको यहाँ पे सिंगल धागे में फंदे डालना बताऊंगी। डबल धागे में हमने डिज़ाइनर फंदे पहले भी सीखे हैं, तो मुझे किसी की रिक्वेस्ट आई थी कि सिंगल धागे हम कैसे डालें, सिंगल धागे के साथ फंदे कैसे डालें। तो यहाँ देख लीजिए, दस नंबर की सिलाई ली है मैंने और स्वेटर बनाने वाली ऊन ली है, बेबी वूल कह लीजिए। देखिए मैक्रो की है। तो जितने आपने फंदे डालने हैं, थोड़े फंदे डालने हैं, आठ दस डालने हैं तो छोटा धागा रखेंगे, बीस डालने हैं तो थोड़ा सा और बड़ा रखेंगे। ऐसे करके अगर आपने सौ फंदे डालने हैं तो कम से कम आप यहाँ पे अंदाजे से थोड़ा फालतू धागा रखिए। तो जितने भी फंदे डालने हैं आपने उतना धागा आप रख लीजिए। और फिर आपने क्या करना है, सबसे इजी बता रही हूँ आपको, या तो पहले आप नोट लगा लीजिए ऐसे, देखिए अंगूठियों के ऊपर, ये देखिए एक बार देख लीजिए, यहाँ पे दो अंगूठियों के ऊपर ऐसे आपने करना है और ऐसे पीछे की तरफ से ला के और धागा इसके अंदर से ऐसे, एक बार देख लीजिए, ऐसे करना है। इस धागे को ऊपर रखना है और इसके अंदर से आपने ऐसे आपने निकाल के और इसके अंदर सिलाई डाल देनी है। एक नोट तो हमारी ये हो जाती है, ये भी आप लगा सकते हो। और अब मैं दूसरी नोट बताऊंगी आपको, ये उधेड़ के, सबसे simple जिसको नोट नहीं लगानी आती, तो आप क्या करेंगे, धागा जितना भी आपने लेना उतना छोड़ दीजिए। और यहाँ पे आपने जैसे हम किसी भी चीज़ में गांठ लगाते हैं, आपने यहाँ पे गांठ लगा देनी है। ऐसे आप यहाँ पे गांठ लगा देंगे, यहाँ पे सबसे पहले गांठ लगा देंगे। ऐसे गांठ लगाना आना चाहिए, वैसे गांठ सारे लगा लेते हैं, नोट लगाना थोड़ा सा जो कभी-कभी सिलाइयाँ चलाते हैं उनके लिए मुश्किल हो जाता है। तो ऐसे गांठ लगा देंगे और ये गोले वाला धागा आप अपने पैर की फिंगर में डाल लीजिए। अगर आप हाथ के साथ डालते हो तो आप हाथ के साथ ऐसे करके कैसे भी डाल लीजिए, लेकिन मैं हाथ के साथ नहीं डालूंगी, मैं आपको इजी तरीके में बताऊंगी। पैर के साथ आप इसको लपेट लीजिए और सिलाई को ऐसे रख लीजिए। और आपने क्या करना है, सिंगल धागा ये, अब आपने इन दो उंगलियों के ऊपर ऐसे ऐसे करना है। देख लीजिए एक बार फिर, इसको सिलाई को खड़े कर लेना है और इन दो उंगलियों के ऊपर नीचे से इसको धागे को निकालना और सिलाई को ऐसे आगे की तरफ से डालना ऐसे। ये हमारे दो फंदे हो गए, एक नोट गांठ वाला। फिर आपने ऐसे घुमा के और इस धागे को पकड़ना है उंगलियों के साथ और इसको सिलाई के ऊपर ऐसे चढ़ा देना है। ये देखिए, फिर इन दो उंगलियों के पास ऐसे ऐसे जैसे हम ये देखिए, ये देखिए एक बार फिर देख लीजिए ऐसे, और इस धागे को यहाँ से पकड़ लेंगे और इसके ऐसे डाल देंगे सिलाई में। तो ये हमारे सिंगल धागे के फंदे हो जाते हैं। देखिए, ऐसे करके आप पूरे फंदे ऐसे डाल लीजिए। बहुत ही इजी ट्रिक मैं बता रही हूँ आपको, क्योंकि बहुतों को फंदे सिंगल डालने नहीं आते। ऐसे और ऐसे जितने फंदे आपने डालने हैं आप उतने डाल लीजिए। अगर आप डबल धागे में यही डाल रहे हो तो आप डबल धागे, ये वाला धागा डबल कर लीजिए और ऐसे ही आप simple फंदे डाल लीजिए एक धागे के। ये देखिए, बहुत से तरीके हैं अपने अपने फंदे डालने के, तो जो तरीका मैं बता रही हूँ, जो मैं डालती हूँ जिस तरीके से, मैं आपको वही बताऊँगी। देखिए, तो आपने यही रिपीट करते जाना है। एक दो बार आप डालोगे तो आपको आसानी से आ जाएंगे। तो ये देखिए, बस हमने धाग, ये देखिए फंदे इतने डाल लिए। तो आप इस तरीके से फंदे सिंगल धागे के डाल सकते हो। तो अगर वीडियो आपको यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए फ्रेंड्स, और आपके जो भी कमेंट्स हों, तो जो भी आपको पूछना हो तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, मैं वहां आपको रिप्लाई दे दूंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, तो फंदे डालना सीखिए सिंगल धागे में, और वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो वीडियो देखने के लिए thank you.